कमर दर्द के लिए करने वाले आसनों में मरकट आसन का भ्यास दोनों हाथ को खोल दीजिए और सास पुरा भरिए दस सेकेंड रोकना है वहीं पर एक दो और गर्दन गिराई इधर तीर चार पाच छे यह उठा उठे पर एड़ी एड़ी पर और घुटना घुटने पर दोनों कंध्या जमीन पर गर्दन बाई तरफ पैरदाई तरफ छे साथ हाट नो दस एक दो तेन चार पाँच छे साथ आठ नो दस इसको पाँच पाँच बार करेंगे दोनों तरफ से चाहे कितना भी भायंकर कमर में दर्द हो इस अभ्यास को दस बार से लेकर के पचास बार तक सो बार तक करना होता है यदि घुटना में दर्द हो और कमर में भी दर्द हो तो अभ्यास करना बहुत टफ हो जाता है कि दोनों अभ्यासों में बहुत सारे आशन वर्जित होते हैं मरकट आसन का यह पहला अभ्यास जब सांस भर के आँख बंद करके गोल्ड करते हैं उस समय में आपको इस्वर का ध्यान करना है मन में आप कृष्ण कृष्ण कहें ओम ओम का जाब करें या प्रार्थना के साथ प्रभू से यही विन्ती करिए कि हे प्रभू हमारे मेरुदंड में हमारे कमर में दर्द हो रहा है उस दर्द का आप भरण करिए ऐसा जब सोचते हुए अभ्यास करिएगा तब जाकर के आपको लाब मिलेगा नहीं प्रार्थना के साथ नहीं करेंगे जीवन वार इस मरकट आसन को करते रहेंगे आपको कमर दर्द में कभी भी लाब नहीं मिल सकता है इसलिए इस्वरिये प्रार्थना के साथ करना है इसका दूसरा एस्टेप करेंगे दोनों पैरों को खोल दीजिए पीच में पैर ले आईए फैलाये इड़ी को और घुटना को कम से कम दो फीट फैलाएंगे अब सास को भरिये दाइना पैर को जमीन पर गिरने देजिए दाइनी तरफ और बाया पैर का घुटना भी जमीन पर चला जाएगा दोनों हाथ कंदे के बराबर रखिए और दस सेकेंड होल्ड करिए उल्टा उधर माही तरफ कान जमीन में सटना चाहिए अब प्रार्थना शुरू करिए मन में सोचिए कि हे भगवान हे परमपिता परमेश्वर हे योग माया हे जगजन नीमा हमारे जीवन में जवांक बन करिएगा और प्रार्थना करिएगा तो जब से हम हो सम्हाले हैं पुरा पैर गिरने दीजे नीचे गिराई उसको भी गिरने दीजे नीचे जाने दीजे दाइने को भी दाइना घुटना गिरेगा दाइनी तरफ जमीन में अचसमा डालेजे वहां से यही किरिया दोनों तरफ से करिए वह सुन्दा सटाय ठेउना को इस गोटना को और सटाना है ऐसे जमीन में गर्दन उल्टा करिए तानना है इसको खीचना ही है जितना अच्छा से खीचेंगे स्ट्रेच करेंगे उतना ही बढ़ी अला मिलेगा यह मरकट आसन का दूसरा भ्यास भी दस बार बाएं तरफ दस बार दाई तरफ करेंगे होल्ड करेंगे दस बार यह मरकट आसन का भ्यास करने से प्रार्थना युक्त मैं बार बार बोलता हूँ कि जब तक प्रार्थना नहीं करिएगा, जब तक विन्ती नहीं करिएगा, तब तक आपको कोई भी आसन करने से विशेस लाब मिलने वाला नहीं है, इसलिए हमारे पास बहुत लोग आते हैं, बोलते हैं कि दस साल से करता हूँ कोई लाब नहीं है, मैं बोलता हूँ यही कार प्रिश्ते हैं लेकिन कोई फायदा नहीं आपको वही प्रकार वही अभ्यास के साथ हो रहा है जब तक आप पूर्णता समर्पित नहीं हो येगा आसनों के प्रती, इस्वर के प्रती, भक्ती वहाँ में जब तक नहीं करिएगा आपका किया हुआ लाब करते रही सभ्यास को बहु सुन्दर अभ्यास लाब लेने के लिए पहले सुरू करते हैं पाच माच बार, फिर दस दस बार, बीस बीस बार, तीस दीस बार, रोज बढ़ाते जाते हैं पाच बाच बार एश्टेप को तो आईए आप सभी को ब्रीज मोहन योग चैनल में स्वागत है और ब्रीज मोहन योग किंद्र में लगातार नेमित रूप से पूरे भोजपूर जीले को प्रतिन इजित्व करते हुए योग प्रणयाम का निरंतर अभ्यास यहां पर किया जाता है साथ ही साथ यहां एक अनुसंधान किंद्र भी है यहां एक रिशर्च सेंटर भी है हम लगातार 20 वर्सों से अनुसंधान कर रहे हैं कि कौन सा भ्यास किस प्रकार करने से किन-किन विमारियों में किस प्रकार लाब मिलता है और लोग लाब ले रहे हैं